आज मैं आशूस फैंस के लिए एक गूद नियूज लेकर आए आप सब यह इस वह सोच रहे थे कि आशूस फॉन 3 कब लोन चोगा श्रूस के क्या स्पैसिफिकेशन सब्सक्राइब क्या कुछ कुछ होगा तो आप सब का इंतिजार खतम होने वाला है आज में इस विडियो में उस फोन की हरड़ चीज डीटेल में बात करूंब और कैसा वो दिखता है क्या उसके specificures होगी क्या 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 उसमें नया head includes विडियो में इस फोन से रेड़ेट हर चीज़ के बारे में बात करूं आप प्लीज इस वीडियो में एंट तक जरूर बरे रहना ज्यादा टाइम में वेश्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो अब हम इस फोन के स्पेश्विक हैसे देख लेते हैं फोन का नाम है आशूस करना चाहता हूं इसमें 144 हर्स का डिस्प्ले रिफ्लेश रेट जिससे के हम बढ़िया तरीके से गेम खेल पाएंगे और हमें बिल्कुल स्मूद गेम देखने को मिलेगी इसके बोड़ी की बात करें तो इसमें फ्रेंट और बैक में गोरिला ग्लास के प्रोड़क्शन द गया है जो कि तो फर्स्ट कैमरा वो 64 मेगा पिक्सल का है एफ प्रेचर 1.8 जो सेकंड कैमरा वो 13 मेगा पिक्सल है प्रेचर 2.4 जो की अल्ट्रा वाइड कैमरा है अब इसके साथ LED फ्लेश हमें देखने को मिल जाती है बाकी कैमरे में में HDR पैनरोमा जैसे ब्यूटी lud के रिकोडिग के बात करें तो इसमें 30 to 60 और 240 fps तक की अब इकोडिंग कर सकते हो अगर हम-इस में में 720 बात कर्सके हैं अब यह सब्सके तो इसके विडियो रेजुलेशन की बात करी जाए तो इसमें रिकोर्डिंग कर सकते हैं नहीं है और नहीं में 60 प्रॉप्शन दिया गया है अब इसके पर्फॉर्मेंस की बात करते हैं तो यह ऑपरेटिंग अब इसके चिपसेट के बारें बात करें प्रोसेसर के बारे में तो इसमें पहले निकल गहाएं तक जाएंगी जिससे के बढ़िया तरीके से प्रफॉमस मिलेगी अब इसकी जीप्यू की बात करें तो इसमें एड्रीनो सिक्सिफ्टी लेटस्ट एड जीप्यू लगा हुआ है अब इसके रैम और इंटेर्नल स्टोरेज की बात कर लेते हैं तो इसमें दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं इसमें म कर दो इसमें मत्यां डालों यह दूस मुपो कि में पहले कंपनी बहुत आख स्थपेस दिर इसमें बता देता हूं और रहनों में तो सब्सक्राइब 3300 कर देलें salary में आले वाला है जो सेकंड वेरियो या डोल भी देखने को मिलेगा तो मैं बता देना चाहता हूं इसमें डी टी एस स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेंगे जो कि तु डेटिएट एम्प्लिफाइस में लगे हुए जिससे कि आपको ज्याद ही लाउड साउंड आपको मिलेगी इसमें दोस्तों मैं आपके देखने को मिल जाएगा इसकी कम्यूकेशन की बात करते हैं Bluetooth कि बात करें तो इसमें आज की टाइम पर भी कोई रेडियो सुनता है तो दोस्तों उसके लिए इसमें रेडियो प्रोवाइड किया गया है अब इसके सेंसर की बात करें बायोमेट्रिक की तो इसमें दोस्तों अब इसके सेंसर को मिल जाएगा अब इसकी बैटरी की बात करते हैं तो इसमें 5800 मह बैटरी दी गई है इसमें 6000 बैटरी देखने को नहीं मिलेगी जो कि पिछले वक्स चाइट तो में अवालेबल होगा इसमें क्विक चार्ज़ 4.0 सपोर्टेड है में हम रिवर्स पर देखने को मिल जाएगी अब इसके के बात करता है कि यह 5G सपोर्टेट यह नहीं तो मैं बता देना चाता हूं दोस्ते यह 5G सपोर्टेट फोन है जिसमें 4GB बागे डियूल वॉल्टी फोन है अब दोस्तों इसकी लॉंचिंग डेट के बात करते हैं तो इसकी लॉंचिं इसमें 16GB की रैम दी गई है वन टीवी तक कि इसमें इंटरनल मेमोरी देखने को मिल जाती है तो मेरे साब से इसमें 45-50,000 की आसपास अमें इसका प्राइस देखने को मिल जाएगा बाकिया भी कमपनी में इसके बारे में कोई भी बात अभी डिसकस नहीं किया ओफीशली त प्राइस के साफ से बढ़िया लगा या नहीं लगा दोस्तों और यह मैं क्या क्या कुछ नया होना चाहिए था वह भी दोस्तों कमेंट करके जूरू बता देना ताकि में को पता चल सके कि आपको क्या और इसमें एड करने की सोच रहे थे अगर आप में को फेस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो प्लेज फॉलो कर लो मेरा यूजर नेम आपके स्क्रीन पर फ्लैस और आपके मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहता हूं अगर आपकी और भी किसी चीज से कोई क्यारी है कोई कुछन आप पूशना चाहते हो तो प्लीज आप कमेंट करके जू जोइन करें बस दोस्तों धन्यवाद